नमस्ते हैं दोस्तान, कैसे हैं आप लोग, जहांगे पूरी में क्या हुआ सबको पता है, अब तक ये तमाम मीडिया चैनलों से आप तक के बाद पहुँच चुके होंगे किनी के खबरों पर आपको यकीन करने का मन कर रहा होगा तो किनी पर आपको थोड़ा संदेह होगा हम है ना आईए सच बताते हैं बिल्कुल authentic sources के साथ आईए एक बार उस दिन को सरसरे ढंग से जानते हैं क्या हुआ था उस शाम को हनुमान जैनती को बात 16 एप्रिल 2022 की है जी हां लगबख ठीक तीन दिन पहले की घड़ी में लगबख कुछ सवा छे बज रहे थे हनुमान जैनती का दिन था हनुमान जैनती 2022 अब ये दिन अगर फिर हिंदू भूल गए ना तो भाई लानत है आपके चलो कोई बात नहीं जुलूस निकली दिली से जहांगिरपूरी इलाके से होकर गुजर रहे थे जुलूस था भाई मयत नहीं थी और वो भी उनका जिन्होंने सुर्य वंशी लक्षमन जी के प्राण बचाने है तो सुर्य को ही लगने ही थे तो लगी रहे थे लगे फिर अचानक से अपने सात्यों के साथ अंसार जुलूस के सामने आता है और हनुमान जी के भक्तों से बहस करना शुरू कर देता है आपस में जड़प होनी शुरू हो जाते हैं जडप मुह से बहस होती है और बहस क्या थी कि यहाँ पे जुलूस के राम, जैश्री राम के नारे नहीं लगेंगे क्योंकि यह हिंदुस्तान क्या फिर्ट परता है क्योंकि यह मस्जिद है यहाँ पे नारे नहीं लगेंगे 25 करोड़ है तो ये حाल है सोचो 50 करोड़ होगा तो क्या होगा आप लोगों का तो ये सुनकर आपको अभी हसी आ रही होगी लेकिन अब ये जानना बहुत जरूरी हो जाता है कि अनसार है कौन लगभग लगभग चैनलों के मात्यम से पता चली गया होगा मैंने भी पता किया तो पता करने से ये पता चलता है कि ये अनसार एक आल राउंड एक बहुत बड़ा गुंदा है लगबग पांच अन्य मुकदमे जिसमें मनी लॉंडन जैसे बड़े आरोप भी शामिल है बारा से पंद्रा बार मार पीट के नाम पर इसके कई बार केस दर् में जब भी होता है आम आदनी पार्टी के नेता ही निकलते हैं तो वो कोई आम आदमी नहीं था वो आम आदनी पार्टी का हमेशा की तरह सदस से था केजरिवाल जी एक बर फिर से वही करते हुए दिखे तो फिर आई एम कहानी पर आते हैं हमेशा की तरह उकसाने की कोशि परनिया जो दिखाती है वो कैसे होता तो थोड़ी ही देर में ये बहस पत्थराव में बदल गया और एक पक्षिये पत्थराव ये मैं नहीं कह रही हूँ ये आखों देखी केस दर्ज है और खुद पुलिस अधिकारी राजीव रंजन जी के द्वारा तो कस कहानी बस इतनी ही दिल्ली पुलिस ने जिनने गिरफतार किया उसके नाम मैं आपको पहले बता चुकी हूँ लगबाग 14 नाम जिसमें बड़े अच्छे अच्छे नाम भी आये हैं सलीम उर्फ चिकना और चिकना की बहुत चिकनाहट के साथ दुलाई हो चुकी है उनकी हालत के वीडियो भ 22, अकरम 22 साल, इमत्याज आया 19 साल, महमद अली 27 साल, इस तरीके से शेक 42 साल, मतलब कि 18 से लेके 42 और 45 साल के अधेड़ उमर के लोग भी इसमें शामिर थे, लगबाग 14 से 15 एक ही कौम के, एक ही विरादरी के हैं, तो आते हैं उस बात पे, जो रायतार लगबाग देश के क समात धोकर देश के बहु संख्यक समा जानी की हम हिंदू के बच्चों को सुधारने की भरपूर कोशिश में लग गए हैं, तो क्या करते हैं, हमेशा की तरह पुरानी कोई फोटो निकाली, फेस्बुक पे लगाई और लंबी पोस्ट लिख दिया, और पोस्ट में बहुत ह रस्टिंग चीजे भी होती हैं दोस्तों, जिसे सुनकर लगता है अर्चा अइसा हुआ जिसे पढ़कर लगता है, हाँ बहुत बुरा हो रहा है, देखो जेखो पंडी जिकना बेटा बिगड़ गया, देखो बेटा पंडित का बेटा दंगाई हो गया है, यह हिंदू का ब बुद्धी जीवी लोग पक्षपाती रवईये से हम सेकुलर हैं और सेकुलर ना होकर भी परिशान है, इतने महान-महान बाते वो लिख रहे हैं और हम पे रिसर्च कर रहे हैं, भाई बुद्धी जीवी अगर हिंदू के बच्चों के लिए इतना परिशान हो तो देश के जो बुद्धी जीवी हैं वो सारे अपने ग्यान क्यों और के वो हिंदू बच्चों को ही समझाया जाता हूं, उनको क्यों नहीं कहते भाई कि आई-एस की तेरी करो, आई-एस की तेरी होने के बापजूद भी उन्हें जाकर राम मंदिर में जाकर और गोरकनाथ क मत्य मंदिर में जाकर गोलियां ही चलानी है, खैज़, शेर्मिया पत्थर फेक रही है, यह वही शेर्मिया है जो जाती है बुरके में, क्योंकि जुम्मन मिया और अब्दुल मिया की जो बेटी है, वो सिर्फ यही करेंगे, बेटा या तो पंचर बनाएंगे, या तो साइ अब आते हैं कुछ ऐसे बयान पे, जिनके लिए एक ही कहावत बनी है, कि सो चूहे खाकर बिल्ली चली हज को, जी हा मिया वो ऐसे ही कह रहे हैं, सरकार आम जनता को दंगाई बना रही है, जिनका खुद का भाई देश के पुलिस को 15 मिनट के लिए हटा देने की बात करके, ह खैर छोड़ो, कॉंग्रेस पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक चौधरिया निलकुमार का कहना है, कि ये सारे चीजे जो हो रही है, वो भड़काव भाशन की वज़े से हो रही है, अनिये जी, जै हनुमान ग्यान गुनसागर के भड़काव कैसे हो गया, लड़ा बता खैर एक मौलाना है, मौलाना अर्शद मदानी, जमियत उलेमा ये हिंद का कोई संस्ता है, उसमें है सहाविय, कह रहे हैं मुसलमान को टार्गेट किया जा रहा है, अब एक बात बताओ, पत्थर भी मुसलमान बरसा रहे हैं, और टार्गेट भी मुसलमान हो रहे हैं, क्या बात है मौलाना जी थेर ये वही बात है कि भारत वर्ड कब में बंगला देश को टार्गेट करना अब हमारी एक टुक सुन लीजे आठ पुलिस वाले घायल हुए हैं और इस दंगे में कैसे घायल हुए हैं क्या हुआ है किस तरीके से पत्थर बरसाए गये हैं और किस तरीके के हजारी बाके इंटरनेशनल राम लॉमी में डीजे और रिकॉर्डट सॉंग पर बजाने की भी हिम्मत नहीं है कॉंग्रेस के गठवंदन सरकार ने उस पे भी बैन लगा दिया है इससे ज़्यादा क्या करें कोई रूल वो कहें नी बना देते हो कि बता दो कि ऐस तो हम भड़क भड़क के एक दिन को तुमको खतम ही हो जाओगे तुम्हें लाउट स्पीकर हटाने की बात करते हैं उस पे भड़क जाते हो जैश्री राम की बाते करते हैं उस पे भड़क जाते हो राम नौमी में बैंड वाजे की बात वजती है उस पे भड़क जाते हो हनुमा रूल बुक बताएं और भता दिया जाए कि आखिर ऐसा क्या करें बेचारे, बेबस, सेकुलर भाईचारों का जो पुरा बोज उटाने वाले हिंदू आखिर ऐसा क्या करें और क्या ना करें जिसे आपका धर्म और आपका मजहब और आप खत्रे में ना आए और आपको डर का महौल महसूस ना हो आप बता दे बाकि आम आपनी पार्टी पूरी तरीके से दिल्ली में पलायन करने के लिए लगा हुआ है जहां पर जहंगीरपुरी में ये हमले हुए हैं जोस्तों अगर आप देखेंगे तो रिपोर्ट के अनुसार से वहां सबसे जादा बंगला देशी रोहंगिया कहां से आये हैं उन्हें कैसे घुसपेटियों को घुसाया गया है कैसे उन्हें बसाया गया है इस सब के पीछे किसका हाथ है अगर दिल्ली वासियों को आज भी नहीं समझ में आ रहा है तो उनके बेवकूफी पर मुझे तरस भी आती है और हसी भी आती है आज जब तक हमारे घर में बम बार जाता है और घर आता है मेरा परिवार मेरा पिता बिलकुल सुरक्षित है समझे वो जो हमान जैنتी पे जुलूस निकालता है समझे वो जो राम नोमी में बैंτ बजाने की बात करता है पाने की कमी तो हमारे बच्चे पे इसका प्रभाव पड़ेगा, नहीं खेलते हैं होली, नहीं मनाते हैं हनुमान जयनती, क्या फरक पड़ेगा, जिंगल बेल जिंगल बेल कर लेंगे, क्रिस्मस मना लेंगे, क्या फरक पड़ता है, घर में सेवाईया बनाओ, बेट भी भरेगा, चाहिए क्योंकि सीधी बात तुआस तक किसी को समझ में आती नहीं जैने बंदे मात्रों